Hello students, welcome to my channel Atul coaching classes. Dear students, पिछले वीडियोस की तरह आज का जो पार्ट थ्री वीडियो है Word power पर आधारित और Mnemonic पर आधारित है। जैसा कि मैंने आप लोगों से कहा था कि टू मीनिंग्स पर डे के शॉर्ट वीडियोस आपको मिलेंगे, जिसमें एंटोनिम्स, सिनोनिम्स और उनके कीवर्ड्स से और Mnemonic से हम उनको सीखने में बड़ा ही सरलता महसूस करेंगे। तो आज के टू मीनिंग्स हम लोग देखते हैं, जानते हैं कि उनके कीवर्ड्स क्या हैं, पहचानने का तरीका, Mnemonic, उनके सिनोनिम्स और उनके एंटोनिम्स कौन-कौन से होंगे। Let's start. आज का पहला मीनिंग है एले। एले मीन्स होता है काम, C A L M, काम माने शांत, काम मीन्स शांत। कीवर्ड कैसे याद करेंगे, पहचानने का तरीका ए एल अल, और हाफ जो मीनिंग है वो क्या है, ले, अल और ले। Mnemonic क्या होगा, जब घर में छोटा बच्चा रोता है तो माँ उसे शांत करने के लिए कहती है अल अल ले ले। अले अले अले, ऐसे ऐसे कहती है माँ जब अपने बच्चे को रोते हुए उसको शांत करने की बात कहती है तो तोतली भाषा में अले अले कहकर उसको शांत करती है। अले अले मेरा राजा बेटा शांत हो जा। तो मैं मैंने क्या हुआ? अले अले मेरा राजा बेटा शांत हो जा। तो अले मीन्स शांत। आइए बात करते हैं सिनोनिम्स की। सिनोनिम्स कौन कौन से होंगे? सिनोनिम्स होंगे, पहला तो मीनिंग दे ही रखा है आपका, calm, soothe, S double O T H E. एक और लिख लीजिए, रिलीव। इसके बाद एंटोनिम्स की बात करते हैं। जस्ट इसका जो अपोजिट होगा प्रवोक, यानी उत्तेजित कर देना, उकसा देना, स्टेर। और एक और है aggravate, A double G R A V A T E, aggravate. अब आते हैं यूजेस पर। यूजेस देखते हैं क्या होता है। A good teacher will work hard to allay the concerns of a new student.
एक अच्छा अध्यापक अपने नए विद्यार्थी की चिंताओं को या समस्याओं को सॉल्व करने के लिए, यानी शांत करने के लिए कठिन परिश्रम करेगा। एक अच्छा टीचर वही होगा जो एक नए विद्यार्थी की चिंताओं, समस्याओं को शांत करने के लिए कठिन परिश्रम करेगा। तो ये आपका पहला मीनिंग हो गया। अब आते हैं सेकंड मीनिंग पर। सेकंड मीनिंग है पैचुलेंट। पैचुलेंट का मीनिंग होता है चिड़चिड़ा। I double R I T A B L E, irritable यानी चिड़चिड़ा। तुनक मिजाज। तुनक मिजाज का मतलब क्या है? बहुत जल्दी नाराज हो जाने वाला, बहुत जल्दी चिढ़ जाने वाला। कीवर्ड देखते हैं, पेटू, और पेटू का मतलब मोटा जो होता है, जो ज़्यादा खाना खाता है, और आंट। इससे आप आंटी पढ़ सकते हैं, आंटी मान लेंगे। Mnemonic क्या होगा? जब मैंने समारोह के दौरान ये कहा कि पेटू यानी मोटी आंटी इधर आओ, तो इतने में वो चिड़चिड़ी हो गई। तो इतने में वो चिड़चिड़ी हो गई। यानी इरिटेबल मीन्स चिड़चिड़ा या तुनक मिजाज। तो इसके लिए कीवर्ड पेटू आंट यानी आंटी। जब मैंने समारोह के दौरान ये कहा कि पेटू आंटी इधर आओ तो इतने में वो चिड़चिड़ी हो गई। तो चिड़चिड़ी के लिए इरिटेबल। आइए देखते हैं सिनोनिम्स कौन कौन से होंगे। बैड टेम्पर्ड, बैड टेम्पर्ड बुरे स्वभाव की। एंटोनिम्स देखिए, चीयरफुल, हैप्पी। अब बात करते हैं यूजेस की, इसका प्रयोग कैसे करेंगे। She was a petulant lady who was aggravated aggravated by the small things. वो एक चिड़चिड़ी महिला थी जो कि छोटी-छोटी चीज़ों पर एग्रेवेट हो जाती थी, यानी चिढ़ जाती थी या उत्तेजित हो जाती थी। तो ये आपके टू मीनिंग्स आज के थे। इनके, इनको आप तैयार कर लेंगे, सिनोनिम्स पढ़ लेंगे और एंटोनिम्स पढ़ लेंगे। ये आपके Word power में एक दो मीनिंग आज के जुड़ जाएंगे जिनसे आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। Thank.